Hello my dear friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन करता हूं। जैसा कि हमने आपको बताया था, आप बेल आइकन को प्रेस रखिए, इससे आपको क्या होगा, जो भी न्यू और लेटेस्ट अपडेट आएगा IFFCO से रिलेटेड वो आपको सर्वप्रथम प्राप्त होगी। तो चलिए फाइनली आपके जो एग्ज़ाम हुए हैं अभी आठ मई को एक mock test डेमो के रूप में हुआ है और फिर आगे हम बताएंगे कि कुछ समय में परिवर्तन हुआ है, जिनका एग्ज़ाम हुआ है और जिनका नहीं हुआ है, सभी लोगों का हो सकता है आप अपना ईमेल एक बार चेक कर लीजिएगा, ईमेल आ गया होगा। क्लियर? तो चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो SCRIBE कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि समस्त और लेटेस्ट अपडेट आपको सर्वप्रथम प्राप्त होगी। इस वीडियो को देखने के उपरांत आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और मैं भी आपको एक लॉगिन की वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है इस चैनल पर। लॉगिन कैसे करना है, लैपटॉप में करना है या फ़ोन के माध्यम से करना है, हम उस वीडियो में फाइनली बता दिए हैं। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, क्लियर हो जाएगा कि किस प्रकार से आपको, यदि आप फ़ोन से देना चाहते हैं तो क्या दिक्कत आएगी, नहीं देना चाहते हैं फ़ोन से तो कैसे, क्या सीन है। चलिए, तो फाइनली न्यू अपडेट जो आया है इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो उसके पहले मैं कुछ क्वेश्चंस के रिव्यू दिखाना चाहता हूं आपके जो क्वेश्चंस आए हैं। पहला क्वेश्चन मैंने जो पिक किया है, आशीष पटीदार सर जी, अगर कोई mock test नहीं दे पाया है तो वो एक्चुअल एग्ज़ाम तो दे पाएगा या नहीं दे पाएगा? तो जी आपका जो mock test हुआ है अभी आठ तारीख को, और फिर अगला भी mock test आज ही है। जिन लोगों का ईमेल नहीं आया था उनका ईमेल आ चुका है, आप देख लीजिएगा। या जिनका नहीं आया है तो उनका एक रीज़न होगा कि सिक्सटी प्रतिशत से नीचे किसी एक सेमेस्टर में आपका रह गया होगा, उसी वजह से आपका रिजेक्ट हुआ है, अन्यथा शॉर्ट लिस्ट से आप बाहर हो गए हैं। यदि आप mock test नहीं दे पाए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, एक्चुअल एग्ज़ाम जो है आप आराम से दे सकते हैं। क्लियर? नेक्स्ट है राजीव कुमार, हेलो सर, यदि आईडी गलत हो गई है तो टेस्ट दे सकते हैं या नहीं? हमने पहले ही सभी लोगों को नोटिफाई कर दिया था कि आप वही ईमेल यूज़ करिए जो आपके वर्तमान फ़ोन में लॉगिन हो, और वही पासवर्ड बनाइए जो आपको हमेशा रिमेंबर हो, या फिर कहीं आप नोट डाउन करके रख लीजिए। कार्टून फ्रीक, ये लैपटॉप पर खुलेगा, प्लीज़ गुरुजी बताओ ना। तो वहाँ पर सिंपल सा आप देखिएगा अपने ईमेल में, ईमेल अपना ओपन करिए और उसमें देखिए किस किस साइट, किस किस ब्राउज़र में आपका किस किस वर्जन में पूरा डिटेल में दिया है कि आप लैपटॉप में खोलेंगे तो क्रोम ब्राउज़र या फायरफॉक्स से आप दे सकते हैं।
और देखिए एक और आया है, Swati, can we use mobile phone to attend exam mandatory lappy, मतलब क्या लैपटॉप मैंडेटरी है? तो यस, उसमें दिया है। यदि आप फ़ोन से करना चाहें तो कर सकते हैं, हमने बताया भी है फ़ोन से यदि देना चाहते हैं तो कैसे दे सकते हैं। पर यदि आपको कोई समस्या आ गई तो फिर हमें मत कहिएगा, क्योंकि उसमें मैंने साफ साफ बता दिया है कि आप हमेशा, मैंने व्हाट्सएप ग्रुप में भी मैसेज किया था तो बताया था उसमें कि आप जब भी यूज़ करिए तो हमेशा लैपटॉप या कंप्यूटर का यूज़ करिए, उसमें साफ साफ नोटिफिकेशन में दिया है। अन्यथा आपको शॉर्टलिस्ट एग्ज़ाम क्लियर होने के बाद भी हो सकता है कहीं बाहर कर दिया गया तो आपको पछताना पड़ जाएगा। तो इसलिए जब उनका निर्देश वही है कि आप लैपटॉप या कंप्यूटर का प्रयोग करें तो वही प्रयोग करने की कोशिश कीजिए, कोशिश नहीं पूर्ण रूप से उसी को फॉलो करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सर एक्चुअल पेपर मोबाइल पर दे सकते हैं? तो यही मैंने बताया था कि जो एक्चुअल पेपर है ये आप मोबाइल से मत दीजिएगा। मैं किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप मोबाइल फ़ोन से एक्चुअल एग्ज़ाम दीजिए। चलिए डेमो वाला दे दिए, कोई बात नहीं, डेमो तो एक मतलब सीखने का पैटर्न था कि आप एग्ज़ाम कैसे देंगे, और उनका भी IFFCO वालों का भी यही सीन था कि वो चेक कर रहे थे कि साइट सही से काम कर रहा है और मतलब सभी लोग एग्ज़ाम से अटेम्प्ट कर पा रहे हैं या फिर नहीं। पिछली बार ऐसे एग्ज़ाम डिले हुआ था, एक बार साइट नहीं चल रही थी, फिर अगली बार साइट चली किसी तरह, तब जाके एग्ज़ाम फाइनल हो गया था। तो इस समस्या को देखते हुए उन्होंने इस बार पहले एक mock test डेमो के रूप में कराया है, फिर आपका एक्चुअल पेपर 10 तारीख को कराएंगे। क्लियर? अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मेरा एग्ज़ाम तो 10 को 1 AM पर है, ईमेल में तो यही आया है। सभी लोग आप अपना अपना जल्दी से ईमेल चेक कर लीजिए और देख लीजिए आपके ईमेल में कौन सी टाइमिंग है। कल क्या हुआ था, हमने यही समस्या देखा था कि जिन लोगों का सेवन जीपीए था, मतलब 70% था अबाउट, मतलब 60 प्लस था, उनका ईमेल नहीं आया था। वो काफ़ी परेशान थे, व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप कमेंट में कमेंट दिए जा रहे थे। तो आज वो अपना ईमेल चेक कर लें, हो सकता है बैच वन में ना उनको रख करके, जिनका फॉर्म थोड़ा लेट से भरा गया है उनको बैच टू में रख दिया है। अब बैच वन बैच टू अब आपके समझ में नहीं आएगा तो चलिए हम आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ले चल के और दिखाते हैं। अब हम आ चुके हैं अपने क्रोम पे, गूगल क्रोम को ओपन कर लीजिएगा, सर्च करिएगा उसमें IFFCO AGT, और डायरेक्ट पहुंचेंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर। यहाँ पर देखिए आपका ऑफिशियल वेबसाइट, इसको करेंगे क्लिक और फाइनली आ गया बैच वन। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल गया क्या, बैच वन। बैच वन का टेस्ट पेपर, मतलब जो mock test हुआ था एक टेस्ट के रूप में, तो वो आठ मई कल हो चुका था। पंद्रह मिनट का जो एग्ज़ाम हुआ था, टाइम स्लॉट ग्यारह ए एम से पाँच पी एम तक था। और इनका बैच वन का एग्ज़ाम प्री का जो है एक्चुअल प्री एग्ज़ाम है वह दस मई को है, ट्यूसडे यानी मंगलवार को, और 45 मिनट का ये होगा। सुबह 11 बजे से लेकर के 11:45 तक आपका समाप्त हो जाएगा। क्लियर? बैच वन का एग्ज़ाम हुआ, अब समाप्त। अब बैच टू की बात करेंगे। अब यहीं पर देखिए नीचे क्या दे रहा है, बैच टू। बैच टू में जिनका ईमेल नहीं आया था वो उनको कर दिया गया है बैच टू में। अब आपके समझ में आ गया होगा बैच टू क्या है। बैच टू में नौ मई यानी आज के दिन अभी आपका लेटेस्ट अपडेट आया है, तो मैं आपको नोटिफाई कर रहा हूँ। नौ मई 2022 यानी आज सोमवार को 15 मिनट का एग्ज़ाम आपको एक देना पड़ेगा, जिसका टाइम स्लॉट क्या है, ग्यारह ए एम से लेकर शाम पाँच बजे के बीच में आप कभी भी पंद्रह मिनट आप अपने लैपटॉप कंप्यूटर में एग्ज़ाम दे सकते हैं। और मोबाइल फ़ोन से आप देने की कोशिश मत करिए, अन्यथा आप हो सकता है शॉर्ट लिस्ट तो कर दिया इसमें आपको, फिर बाहर कर देगा तो फिर आपको पछताना पड़ जाएगा। क्लियर? अब नेक्स्ट देखिए इनका एक्चुअल, एक्चुअल में एग्ज़ाम इनका भी बैच वन बैच टू दोनों का दस मई को मंगलवार को होगा। क्लियर? आगे जो भी अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा। यदि बैच थ्री का भी आएगा तो मैं आपको नोटिफाई कर दूंगा। हो सकता है जिनको ज़्यादा फॉर्म पड़ गए हों तो इसलिए ये बैच वन बैच टू में कर रहा है। क्लियर? ये भी एग्ज़ाम आपका 45 मिनट का होगा, ये 45 मिनट का होगा, तो इसमें बस टाइम का ही चेंज है। बैच वन का एग्ज़ाम आपका यहाँ पर देख सकते हैं ग्यारह बजे से स्टार्ट है सुबह, और बैच टू का एग्ज़ाम है डेढ़ बजे यानी एक बजकर तीस पी एम से लेकर के दो बजकर पंद्रह मिनट तक। क्लियर? शाम को सुबह पाली में बैच वन का है, शाम पाली में बैच टू का है। क्लियर? अब यहाँ पर नोट करके क्या दे रहा है इसको आप जरा देख लीजिएगा कि only the shortlist candidates will be intimated about the details of pre exam. आपको जो शॉर्टलिस्ट कैंडिडेट हुए हैं जो भी, उनके रजिस्टर्ड ईमेल पर मैसेज ऑलरेडी जा चुका है, वे अपना ईमेल आईडी चेक करते रहें। और साथ में मैं यही सबसे कहूँगा कि आप भी खुद स्वयं से IFFCO का ऑफिशियल वेबसाइट रात में भी चेक करते रहिए, क्योंकि इसका जो अपडेट आ रहा है ये बारह बजे के बाद आ रहा है रात को। क्लियर?
आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, दूसरी बार आए हैं तो शेयर करना आपका फ़र्ज बनता है, जिससे सभी लोगों को अपडेट पता चल जाए, किसी का एग्ज़ाम ना छूटे। अब जब इतना कर लेंगे तो आपको लॉगिन करने का ऑप्शन देगा, तो क्लिक here to login करिएगा आप पीसी में और वहीं से आप दे दीजिएगा। क्लियर? आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you.